विश्व मैनुपॉस दिवस 18 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है इसका उद्देश्य महिलाओं को रजो निर्वती के बारे में जागरुकता पैदा करना एवं अच्छे स्वास्त के प्रती सजग बनाना है विश्व मैनुपॉस दिवस 18 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है इसका उद्देश्य महिलाओं को रजो निर्वती के बारे में जागरुकता पैदा करना एवं अच्छे स्वास्त के प्रती सजग बनाना है आज जैसा कि आप लोग सब जानते है वर्ल्ड मेनुपॉस दिवस एक आपकी महिलाओं की एक फेज अफ लाइफ है जो की बदलाव आएगा आपको और 40-42 के आसपास ये बदलाव आना शुरू हो जाता है मेनोपॉस पैटारिस से 55 सार के बीच की उमर में होता है मेनोपॉस होने पर इस्तरी के शरीर में शारिरिक और मांसिक दोनो प्रकार के परिवर्तन पाये जाते है बे मतलब पे रोना होना और बिल्कुल ऐसा लगना कि मर रही है दिल का दोरा पड़ गया ये सब चीजे होती है पर ये मेनोपॉस की हॉर्मोन की वज़े से ये तकलीफे होती है तो आपको इनका ध्यान तभी नहीं रखना है जब मेनोपॉस आएगा इस सब का ध्यान आपको 35 किसाल से तो इसलिए क्लब 35 है आपको अपनी बॉडी को रेडी रखना है मेनोपॉस के लिए उजाला सेगनस रेंवो हॉस्पीटर के इस्त्री रोग विशेशगे डॉक्टर नरेंदर मलहोतरा ने बताया कि सामानेता ये परिवर्तन इतनी धीमी गती से तथा अल्प होते ह कि इस्त्री को कोई असुविधा नहीं होती हाला कि कुछ इस्त्रियों को विशेश कस्ट होता है रजो निर्वती रक्षण हर महिला में अलग-अलग दिखाई देते हैं किसी में अचानक मासिक धर्माना बंध हो जाता है तो किसी में यह प्रक्रिया एक-दो साल तक चलती है कुछ महिलाओं को 45 वर्ष के उम्रे से पहले ही मेनोपॉस आ जाता है सी निउस के लिए लक्षमी राज सिंग की रिपोर्ट